Hello and welcome to sports fact. देखिए legends league शुरू हो चुका है और बहुत ही इंटरेस्टिंग और दिलचस्प मैचेस चल रहे हैं। देखिए अगर बात करें सैटरडे की मैच की, देखिए World Giants और India maharajas के बीच मैच था और बहुत ही शानदार मैच देखने को मिला। देखिए India maharajas को हार का सामना करना पड़ा, लेकिन World Giants के एक खिलाड़ी ने इतना ही अमेजिंग परफॉर्म किया कि उसके बा-, उन, उनके बारे में चर्चा करना बहुत जरूरी है। वो है Imran Tahir. देखिए Imran Tahir ने 52 रन्स बनाए सिर्फ और सिर्फ 19 बॉल्स में। देखिए Imran Tahir के बारे में एक बार बता देते हैं, Imran Tahir ने साउथ अफ्रीका के लिए काफी मैच जिताऊ प्रदर्शन दिया है। वो एक बहुत ही प्रसिद्ध, अ, लिमिटेड ओवर स्पिनर है, लेकिन देखिए 42 इयर्स के ये जो खिलाड़ी हैं, ऐसा लगता है रिटायरमेंट के बाद इन्होंने अपने बैटिंग स्किल्स पर काफी फोकस किया, बहुत ही बेहतरीन फोकस किया है और इस वजह से कल इतना बेहतरीन रन बनाया उन्होंने, 52 रन्स बनाए सिर्फ और सिर्फ 19 बॉल्स में। इसके साथ आपको यह भी बता देते हैं कि देखिए इन्होंने पांच, फाइव सिक्सेस मारे हैं, अ, पांच, अ, छक्के लगाए Imran Tahir ने और इतने बेहतरीन, अ, छक्के थे। देखिए इनका जो टोटल ओवरऑल अगर हम इनका रन देखें तो इतने कम गेंदों में इतना ज्यादा रन बनाने वाले Imran Tahir, देखिए इससे हमें यह पता चलता है कि एज डजंट मैटर। देखिए एज हो गई है लेकिन फिर भी उनका जो फॉर्म है वो मिस नहीं करा, इनफैक्ट एड ऑन हो गया है। देखिए बैटिंग स्किल्स में वो फोकस कर लिए हैं और बैटिंग में इतना बेहतरीन प्रदर्शन किए। देखिए स्कोर के साथ-साथ उनके कैच की भी बातें चल रही है, जो उन्होंने कैच पकड़ा है नमन ओझा का, अ, बहुत ही बेहतरीन कैच था और उसकी भी चर्चा, अ, चल रही है। देखिए ये अभी की अपडेट है Imran Tahir को लेकर। इस बीच आपको ये भी बता देते हैं कि India maharajas ने 209 टोटल स्कोर किए थे, जिसमें, अ, नमन ओझा ने सेंचुरी लगाया था और देखिए बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन रहा था नमन ओझा का, लेकिन नमन ओझा का कैच पकड़ने वाले भी Imran Tahir ही थे। इम-, Imran Tahir ने नमन ओझा का कैच पकड़ा था। ऐसी अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे क्योंकि legends league भी शुरू हो गया और बहुत ही बेहतरीन, अ, मतलब मैचेस देखने को मिलेगा आगे भी। तो देखिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा और प्लीज देखिए, अ, अगर आपको हमारा वीडियोस पसंद आता हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को याद से प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम आप तक पहुंचती रहे।